Friend, welcome to mishrakitchen channel. आज हम बच्चे लोगों के लिए बनाएंगे Multipurpose Chocolate Syrup। Chocolate का सिरप हम बनाएंगे। इसमें chocolate बना सकते हैं, नहीं तो chocolate का केक बना सकते हैं, नहीं तो chocolate का शेक बना के बच्चे लोगों को अच्छे से दे सकते हैं। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। पर बनाने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक भी कर दीजिए। Chocolate का सिरप बनाने के लिए कुछ कटे हुए आलमंड लिया है, यहाँ पे थोड़ा सा amul spray लिया है, थोड़ा सा करीबन एक कप Cocoa powder लिया है, एक कप Icing Sugar लिया है, या घर में भी बना सकते हैं। थोड़ा सा शुगर को ग्राइंड करके, और यहाँ पे unsalted बटर, थोड़ा सा Vailla Essence लिया है। पहले हम ये सारे पाउडर को अच्छे से छन्नी में छान लेंगे ताकि जो दानेदार का हिस्सा रहता है वो निकल जाए और हमको रिफाइंड वाला पाउडर मिलेगा। तो ये मैंने पहले Icing Sugar को अच्छे से ऐसे छन्नी में छान रही हूँ। ये घर में बनाना बहुत ही आसान है। जैसे कि जो शुगर होता है उसको थोड़ा सा पाँच से सात मिनट ग्राइंड करके आप Icing Sugar बना सकते हैं। और इसको हम ऐसे छन्नी में जैसे छानेंगे तो ये जो दानेदार का हिस्सा निकल जाएगा। अभी मैं इसमें डालूंगी cocoa powder and amul spray। इसको भी अच्छे से छन्नी में छान के सारे पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब भी chocolate का सिरप बनाइए unsalted बटर ही लीजिए ताकि वो अच्छा रहता है। अभी मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया है और पानी को थोड़ा सा डिस्टेंस रख के, मतलब पाँच से सात इंच ऊपर मैंने एक कटोरी रखी कांच की, ताकि वो स्टीम में हम बनाएंगे वो सिरप। तो इसलिए मैंने बटर डाला करीबन एक कप और इसको मैं मेल्ट करूँगी जब तक ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। ये प्रोसेस पूरा स्टीम में बनेगा। देखिए यहाँ पे मेरा बाउल जो है बहुत हीट हो गया है और धीरे-धीरे करके सारे बटर अच्छे से मेल्ट हो रहे हैं। ये प्रोसेस मीडियम फ्लेम में बनेगा। बटर यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो गया है। अभी हम इसमें डालेंगे छन्नी में छाना गया मिक्सचर और इसको धीरे-धीरे करके ऐड करते रहेंगे और इसको अच्छे से मीडियम फ्लेम में पाँच से सात मिनट कंटिन्यूसली हम ऐसे मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना आए। एक साथ बिल्कुल मत कीजिएगा, धीरे-धीरे करके सारे पाउडर को मिलाते जाएगा और इसको ऐसे कंटिन्यूसली मिक्स करते रहिए ताकि इसमें लम्स ना आए।
यहाँ पे स्टीम भी अच्छे से आ रहा है बाउल के ऊपर और ये सिरप भी बन के कुछ ही मिनटों में तैयार हो जाएगा हमारा। यहाँ पे देखिए मैंने शुगर डाला है तो शुगर भी मेल्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा और ये ये जो कंसिस्टेंसी है हमारा थोड़ा अच्छा बन के आएगा। अभी सिरप में हम डालेंगे दो से तीन स्पून पानी और इसको करीबन पाँच से सात मिनट तक ऐसे कंटिन्यूसली मिक्स करते रहेंगे। आप जब भी बनाइए बिल्कुल इसी तरह एक नीचे एक पैन रख के ऊपर एक कटोरी रख के सिरप बनाइए ताकि सिरप अच्छे से बन के आएगा। देखिए यहाँ पे बिल्कुल सिरप बन के रेडी हो गए है और कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छे से आया है। अभी मैं इसमें डालूँगी क्रश किया गया rosted almond, ये बिल्कुल ही optional है और इसको कंटिन्यूसली एक मिनट तक ऐसे मिक्स करते रहूँगी, वो भी मीडियम फ्लेम में। ये आप स्किप भी कर सकते हैं। ये बच्चे लोगों के लिए डार्क chocolate बनाना होता है, नहीं तो चॉकलेट शेक बनाना होता है, नहीं तो केक, chocolate cake बनाने के लिए पहले से डाल के रखा हूँ। chocolate का सिरप बन के रेडी हो गया है, उसको मैंने चूल्हे से निकाल लिया है, ठंडा होने के लिए रख दिया है। और इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा Vailla Essence डाल रही हूँ ताकि वो फ्लेवर अच्छा आए और बच्चे लोगों को पसंद भी आए। और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस, इसमें हम डार्क chocolate बना सकते हैं, नहीं तो chocolate cake बना सकते हैं और मिल्क शेक या चॉकलेट शेक बना के बच्चे लोगों को दे सकते हैं इवनिंग टाइम पे। बच्चे लोगों के लिए ये रेसिपी बिल्कुल बनाइए। अगर आपको पसंद आई है मेरी रेसिपी प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। Thank you.